नमस्कार, मैं मोहित शर्मा आपका स्वागत करता हूं Dikshant IAS में। आज newsoftheday segment में बात करेंगे गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य। सबसे पहले समझते हैं ये चर्चा में क्यों है। मध्य प्रदेश में स्थित गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य कुनो राष्ट्रीय उद्यान के बाद भारत में चीतों का दूसरा आवास बनने वाला है। इस विषय में अधिक जानकारी इस प्रकार है। मध्य प्रदेश सरकार गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य में अपनी महत्वाकांक्षी चीता पुनरुत्पादन परियोजना यानी चीता रीइंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट शुरू करने के लिए पूरी तरह तैयार है, जो कुनो राष्ट्रीय उद्यान के बाद भारत में चीतों का दूसरा घर बनने के लिए तैयार है। इसके लिए हाल ही में केन्या और दक्षिण अफ्रीका की निरीक्षण टीमों ने तैयारियों का आकलन करने के लिए इस अभ्यारण्य का दौरा किया था। टीमों ने क्षेत्र का सफलतापूर्वक निरीक्षण करने के बाद इसे हरी झंडी दे दी है। हाल ही में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने वन्यजीव बोर्ड की बैठक की अध्यक्षता के बाद कान्हा सतपुड़ा और संजय टाइगर रिजर्व के शिकार के लिए जानवरों को यहाँ स्थानांतरित किया है। अब थोड़ी जानकारी चीता के विषय में। यह एक बड़ी बिल्ली है और जमीन पर सबसे तेज स्तनपायी है। इसकी दो उप प्रजातियां हैं। एक, IUCN के अनुसार एशियाई चीता गंभीर रूप से संकटग्रस्त है और वर्तमान में केवल ईरान में पाया जाता है। दो, अफ्रीकी चीता, जिसकी कई उप प्रजातियां विभिन्न अफ्रीकी देशों में पाई जाती है, IUCN red list में एक संकटग्रस्त VU प्रजाति के रूप में सूचीबद्ध है। भारत कभी एशियाई चीता का घर था, लेकिन 1952 में इसे वहां विलुप्त घोषित कर दिया गया। ऐसे में इन्हें पुनः भारत में बसाया जा रहा है ताकि स्थानीय जैव विविधता को पुनः बढ़ाया जा सके।